हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आप ही के चैनल ट्रेडर जोन में। आज हम बात करने वाले हैं Vodafone Idea के बारे में। क्या latest news निकल कर आई है, आज का परफॉर्मेंस कैसा था और मंडे इसका परफॉर्मेंस कैसा हो सकता है, उसके बारे में सारी जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। फ्रेंड्स, आज भी एक डिसअपॉइंटिंग डे था Vodafone Idea के शेयर होल्डर्स के लिए। जैसे ही रिजल्ट निकल कर आया, कल आपको टेन परसेंट की गिरावट देखने को मिली, आज भी एक अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली। उसके पीछे रीजन क्या है और इसका नेक्स्ट एक्शन क्या होना चाहिए, उसके बारे में सारी बातें हम इस वीडियो में बात करेंगे आगे। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि आपको इसी तरह की latest news और एनालिसिस मिल सके। फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको इंटीमेट भी किया था तीन दिन चार दिन पहले के इसमें से एग्जिट हो जाए करके, जिसने भी एग्जिट नहीं किया I think उन्हें एक बड़ा लॉस देखने को मिला और ये लॉस आज भी कंटिन्यू हुआ। आज तीन परसेंट चार परसेंट की भी आज गिरावट देखने को मिली Vodafone Idea के शेयर में और इसका नेक्स्ट लेवल क्या हो सकता है वो भी बात करेंगे हम आगे। चलिए पहले तो हम देख लेते हैं कि आज का परफॉर्मेंस कैसा था Vodafone Idea का। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसने क्लोजिंग दी है एट रुपीज एटी पैसे पर। अगर हम परसेंटेज में बात करें तो two point seven six percent की इसमें गिरावट देखने को मिली। आज ये अच्छा खासा ओपन हुआ था, इसके बाद अचानक से इसमें गिरावट देखने को मिली। काफी नेगेटिविटी फैला दी गई है Vodafone Idea के शेयर होल्डर्स में, जिससे कि तमाम शेयर होल्डर्स इसमें से एग्जिट होना चाह रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये ओपन हुआ था एट रुपीज नाइन्टी पैसे, ये हाई लगाया था नाइन रुपीज फाइव पैसे और ये लो लगाया एट रुपीज सेवेंटी पैसे। कल की तरह आज भी एक डिसअपॉइंटिंग डे था और बैड न्यूज़ निकल कर आ रहे हैं Vodafone के शेयर में, जिसकी वजह से आज भी एक गिरावट का माहौल देखने को मिला। फ्रेंड्स, उसके पीछे रीजन क्या है हम आगे बात करेंगे। पहले तो हम एनएसई के वेबसाइट पे देख लेते हैं कि कैसा परफॉर्मेंस था। जैसे कि आप देख सकते हैं क्वांटिटी ट्रेडेड है 23 करोड़ 67 लाख 75,000 की इसमें क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है नाइन करोड़ 99 लाख 26,000 की इसमें इसमें डिलीवरी उठाई गई है। अगर हम परसेंटेज में बात करें तो 42.20% की इसमें डिलीवरी उठाई गई है। अगर हम बीएसई के बारे में बात करें तो eight crore seventy nine lakh thirty one thousand की इसमें क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है three crore six lakh thirty five thousand की इसमें डिलीवरी उठाई गई है। अगर हम परसेंटेज में बात करें तो thirty four point eight four percent की इसमें डिलीवरी उठाई गई है। चलिए फ्रेंड्स, अभी देख लेते हैं कि क्या न्यूज निकल कर आई है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की तरफ से Vodafone Idea का टारगेट बताया गया है फाइव रुपीज और ये ब्रोकरेज फर्म्स कुछ एनालाइज करके ही उसका टारगेट सेट करते हैं। तो मुझे लगता है कि इसका टारगेट फाइव या सिक्स रुपीज ही होना चाहिए। फ्रेंड्स, ये न्यूज निकल कर आई है आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की तरफ से। जो भी एक बड़ी क्वांटिटी में ये पर्टिकुलर शेयर होल्ड करके बैठा हुआ है, मैं सजेस्ट करूंगा कि एक पार्शियल लॉस बुक करके थोड़ा बहुत अमाउंट दूसरे बेटर स्टॉक्स में इन्वेस्ट कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे काफी डेप्ट है ये पर्टिकुलर कंपनी पर, जिसकी वजह से इतना बड़ा ह्यूज 7000 करोड़ का इसमें लॉस पोस्ट किया गया है। फ्रेंड्स, ये एक नेक्स्ट न्यूज निकल कर आई है। जैसा कि आप देख सकते हैं, Vodafone Idea lenders dial finance ministry want relief for telco. तो ये Vodafone Idea के लेंडर्स फाइनेंस मिनिस्ट्री से अप्रोच हो रहे हैं ताकि उन्हें कुछ रिलीफ मिल सके और उन्हें अंदरूनी बात कर रहे हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री से ताकि कुछ सोल्यूशन निकाल सके इस, इस बड़े प्रॉब्लम से बाहर निकलने के लिए। तो फ्रेंड्स, Vodafone अपना लेवल बेस्ट ट्राई कर रहा है कि वो इस सिचुएशन से बाहर निकल सके और इसका एक ही सोल्यूशन होगा कि फंड राइजिंग। फंड राइजिंग के लिए भी कोई आगे नहीं आ रहा है क्योंकि अभी टेलीकॉम इंडस्ट्री में इतना गिरावट हो गई है और इतना कंपटीशन हो गया है और एयरटेल और जियो के होने के बावजूद इसमें एक बड़ा टफ कंपटीशन हो गया है और ये Vodafone के सब्सक्राइबर्स कम होने की वजह से ये ज़्यादा सस्टेन नहीं हो पा रहा है कंपेयर टू एयरटेल और जियो। फ्रेंड्स, मैं सजेस्ट करूंगा जो भी अभी होल्ड करके हैं इससे पार्शियल लॉस बुक करके एग्जिट हो सकते हैं और अगर आपका विजन लॉन्ग टर्म के लिए है तो इसे होल्ड करके चल सकते हैं। कुछ ना कुछ फंड राइजिंग की बात होती है तो ये एक अच्छा खासा मल्टी बैगर भी हो सकता है। फ्रेंड्स, चलिए हम चार्ट पे देख लेते हैं कि कैसा परफॉर्मेंस था आज का। जैसे कि मैं आपको तीन दिन पहले वीडियो बनाकर भी बताया था कि इसमें से एग्जिट हो जाने के लिए कहा था जब ये अच्छा खासा हाई, हाई लेवल पर था। जिसने भी मेरा वीडियो देखा और एग्जिट हो गए वो एक लाइक बटन दबाइए और कमेंट करके बताइएगा। फ्रेंड्स, आज भी एक गिरावट देखने को मिली और मैंने आपको बताया भी था ये एक सपोर्ट हो सकता है एट रुपीज फिफ्टी पैसे कल के वीडियो में बताया था फ्रेंड्स। तो अकॉर्डिंगली आज एक सपोर्ट पर आके रुका है और मुझे लगता है कि ये गिरावट कंटिन्यू रह सकती है। ये आठ रुपए के लेवल में भी आ सकता है। तमाम इंडिकेटर्स अभी नेगेटिव इंडिकेट कर रहे हैं, एमएसीडी नेगेटिव इंडिकेट कर रहा है और ये नेगेटिव वॉल्यूम बार्स क्रिएट हो रहे हैं जो कि एक नेगेटिव संकेत है और ये आरएसआई भी नेगेटिव इंडिकेट कर रहा है। विलियम परसेंटेज ओवरसोल्ड की जोन में एंटर कर चुका है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे कल भी यानी कि मंडे, मंडे इसमें एक गिरावट का माहौल देखने को मिल सकता है। कोई नई फ्रेश एंट्री करना चाह रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा कि फिलहाल इस पर्टिकुलर शेयर से दूर रहे, दूसरे बेटर शेयर्स में इन्वेस्ट कीजिए। काफी क्वालिटी शेयर्स अभी मार्केट में है तो उसमें इन्वेस्ट कीजिएगा। रिटेल इन्वेस्टर्स इसका रेट कम है करके ट्रैप हो जाते हैं और ये यहाँ आके फंस जाते हैं, तो मैं उन्हें सजेस्ट करूंगा कि ये किसी बेटर स्टॉक में इन्वेस्ट कीजिएगा ताकि आपको प्रॉफिट मिल सके। फ्रेंड्स, ये तो मेरे व्यूज थे। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लेकर इन्वेस्ट कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दे और ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको इसी तरह की latest news और एनालिसिस मिल सके।